Hello my dear students, आज हम लोग समझेंगे glycogenolysis को। It's means breakdown of glycogen, glycogen का टूटना। ग्लाइकोजन मसल लिवर में स्टोर होते हैं। जब हम फास्टिंग में रहते हैं तो ये ग्लाइकोजन टूट कर ग्लूकोज में बदल जाते हैं, जिससे हमें एनर्जी मिलती है। चलिए समझते हैं इनकी स्टेप्स को। सबसे पहले स्टेप जो होते हैं, जो ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल होते हैं वो टूट जाते हैं ग्लूकोज वन फॉस्फेट में और लिमिट डेक्सट्रिन में, in the presence of enzyme glycogen phosphorylase. Next step में क्या होती है, अब डी ब्रांचिंग एंजाइम यहाँ पे आते हैं और तीन ग्लूकोज रेसिड्यू को निकाल लेते हैं और मेन चेन के साथ ऐड कर देते हैं, जबकि एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल यहाँ पे बच जाती है। नेक्स्ट स्टेप में हम देखते हैं जो एक ग्लूकोज बचे हुए हैं वो फ्रीली मूव कर जाएंगे, मीन्स निकल जाएंगे। अब जो है इसमें डी ब्रांचिंग एंजाइम भी यहाँ पे वर्क करते हैं और हम देखते हैं ये अब लीनियर फॉर्म में ये बन जाते हैं। अब इस पर एक एंजाइम वर्क करेगी, that is phosphorylase, और वो कन्वर्ट कर देंगे ग्लूकोज वन फॉस्फेट में। फर्दर फॉस्फोग्लूकोम्यूटेज एंजाइम की मदद से वो कन्वर्ट हो जाते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट पे। फर्दर इसमें एक एंजाइम वर्क करती है, that is glucose six phosphatase, और वो कन्वर्ट कर देते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को ग्लूकोज में। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही होगी। Please like, comment, share and subscribe करें। Thank you.